हाँ एए हई हाँ हरा है है हालो है अधाइस पृट इस लिए है भाइज दिस इस सोवीं सर बहुत बहुत सवागत है आपका इस बहुत ही खुब सुर्प से बैच के अंदर जिसका नाम है सक्सेस बैच जी हाँ तो Class 11 के भाई महारतियों आजाईए आजाईए जितने भी लोग हैं जहां कहीं पर भी हैं आजाओ भाई आजाओ मज़ा आने वाला है मज़ा अने वाला एकदम धमाकेदार त digay से येस तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस बड़े ही प्यारे से कंसेप्ट को मारका जरा देख लेते कहां रख हमेने फटा फट जुड़ जाओ भाई एक मिनट स्लाइडर कहां चलो चलो अरे आगया यार यह लेने गया था ठीक है तो चलिए जितने भी बच्चे आपर जूड़े गए धनले के साथ में शुरू करता हूँ एक नया चेप्टर देखो बहुत से बच्चे नाराज भी मुझे से अरे सर यह चेप्टर क्यों चालू हुआ है पुराने वीडियो भी अच्छे से समझ में आ गया था फिर कुछ चालू कर दिये तो यार जनता जनार्दन जो करवा दे जनता जनार्दन जो करवा दे हैं कि नहीं तो इसलिए कुछ कर नहीं सकते हैं तो अगर आपको लग रहा थे क्यार मेरा चेप्टर आना चाह है और मेरे दिमाग में एक और चीज़ आई कि यार हम उस चेप्टर के उपर क्यों ज्यादा फोकस करें जो एक तो जनता जनार्दन बोल रही है और दूसरा एंट्रेंस में भी वो चैप्टर होना चाहिए तो मज़ा आ जाए सही बात है एंट्रेंस में अगर रहेगा तो बस इसी यही सोच के साथ जो एकि मैं इस चप्टर के ऊपर आया हूं यह चप्टर जो है बाइड डिफॉल्ट मैं फिर से बोल रहा हूं बाइड डिफॉल्ट जोए कि ये चप्टर जोए कि आपके लिए मुलते ना कि वर्दान साभी तोने वाला है और कुछ बच्चे बड़े कन फीज मोड़ में लग रहे कि अरे सर शौर प्लस बैच का एक्सेस कब तक दे रहे हो ऐसा तो नहीं कि अभी एक्सेस ने कि अभी ले लोगे शौर प्लस बैच जो एक लास ट्वल्ट के लिए जो बच्चे 11 में और जो क्लास ट्वल्ट में जाने वाले है उनके लिए ये एक वरदान साबीत होने वाला है मात्र एट डबल लाइन के प्राइज में आपको फिर से बता रहो प्राइज नहीं सर प्राइज है ये प्राइज कब बढ़ आएगे आपको भी पता नीचे लेगा रहे सर सो रुपे बढ़ गए मैं कुछ नहीं करूंगा सिस्टम में एक सटन आमोंट के बाद नमबर अफिस्टों का तो प्राइज बढ़ याएगी तो ये प्राइज नहीं सर प्राइज है डिटेल में लेंग मैं वेल प्रेपेद नोट्स के साथ में तो ये डिटेल एले लेक्च्छ बुटी डरेकॉर्ड लेक्षान आपको मिलो ये complete रिकॉर्ण आपको मिलें दराप मिल्दा से जृस्ट कितना चैप्टर कर डालेंगे कितना कांसरण उड़ा देगे नियम बढ़ियासे और इसका सर एक्सेस कव तक रहेगा तो यह एक cesser है अगर अमार्च मार्च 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 देखले हापन यह एक्से से रहाँ है कि मार्च km 24 24 तक एकदम उपनली बोल रहा हूं मार्च 24 तक आपको एकसेस रहेगा जी हां मार्च 24 तक रहेगा समझ में आया सर इसमें सब आने वाला है क्या नहीं बच्ची सिर्फ केमिस्ट्री की बात कर रहा हूं में क्या लिकाय मैंने आपर महाराष्टा बोड का जो यहां पर शौरे प्लस पैच आपके लिए हाजिर है मात्र एट डबल नाइन के अमाउंट में येस और इसका एकसेस रहेगा दो हजर चौबिस तक 15-16 महीने का कोर्स आपको भाई 900 रुपे में दे रहा हूं कोई नहीं देगा ठीक है बले बड़े जो कंपनिया वो भी आपको महीने क दो महीने के 4 महीने के 5 महीने तक की देंगी 14 महीने का कोर्स तो कभी निए ठीकहे उतना एकसेस देंगे ही नई चलेगा तो और दूसरा मैं होगा क्या अगर अभी निकाला तो उसमें तो हमारा घाटा वाला ना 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 उसमें तो डबल मुनाफ़ा होने वाला है डबल फायदा होने वाला है क्योंकि उसका एक्सेज भी आपको दे दिया जाएगा समझ में क्या बोल रहा हूं उसका एक्सेज भी आपको दे दिया जाएगा समझ में आया कोई दिक्कत है ये कोई डाउट कोई कंफ्यूजन आकास चौदर और आरम बैच कब आएगी तो और यहां पर आपके पास है एक ऐसा मौका जो गर्मी की चुट्टी को जो ने यूटलाइज कर लिया दो सचाई बातारों में अगर आपने शुरुआत श्टॉंग नहीं किया ना तो फिर बाद में लड़क लाते हो और वहीं आपके साथ हो सकता है जयां अपर आपने इफेक्ट्टि तरीक सी उटलाइज नहीं किया तो भाई आगे बहुत हर्वक करना पड़ता है जो बहुत सारे बच्चे नहीं कर पा प्रेडिक्टेबल होने वाला है कुछ नया होने वाला है इसमें लाइव महारी विजन होगा इसका भी आपको एकस्स मिल जाएगा तो क्लास 11 वाले बच्चे नहीं जो क्लास 12 वाले बच्चे ठीक है यह सब यहां पर देख सकते हैं चलिया आगे बरती चेप्टर का नाम यहा प्रेडरोक्स रियक्षन रिडरोक्स रियक्षन यस तो तो लाइव थी न पहले बच्चे अभी भी लाइव आएगा डेट इस शौर रियर 2.0 होगा वो क्या रहेगा शोरे 2.0 फिर से रबीड कर रहूं वो क्या होगा बच्चे शौरे 2.0 होगा यह है शांतुन्ध काले य एकसे दोनों मिल जाएगा बच्चों को दोनों मिल जाएंगे यह जिस पर यह बहुत बराच अपर रहे संकित बिल्कुल नहीं बच्चे ये बड़ा मज़दार चप्टर रहे बाइंटर्स्टींग चेप्टर है रे रिदॉस्ट मैं आपसे बात करऊं चले करकर समझते हैं कि तर्य लालाल बहला ने वाली कि हमारे पास है लाल कलर की बैल हमारे पिछे आने वाली एगा ऐसा तो नहीं है ऐसा तो नहीं है अब बढ़ा पीछे लग गई है चप्तर के रूप में नहीं मेरे भाई कारी फुल फॉर्म देखो कर फॉर् फॉर्म देखो में धूल। एंट प्लब, रेडर मतलब, रे डॉक्ट्षन, च्झ तो हमको समझना पढ़ एक किसर defenses रेडरॉटिशन ऑ्सिटेशन !!! है तो redox reaction कहीं ने कहीं red मतलब reduction ox मतलब oxidation यह चीजों को follow करके बन रहा है कोई दिक्कत है कोई doubt है yes चलिए एक बच्चा मुलने के सब discounted on a year के उपलक्ष में बच्चे तु बाहर जाके पता कर और देख की जो अधर सब्जेट उसमें कितना discount मिला है या मैं बोल सकता हूं कि जो बाकी जंगा पर जो अलग मैं अपने बढ़ाओं के बात नहीं कर रहा हूं मैंस की बात नहीं कर रहा हूं बाकी जगा आप जाके देखो कि इनी सब्सक्राइब कर दो हजार रुपए और आप ऐसा चुटके में खरीटे देगा इस सोविन सर पढ़ा रहे हैं पांसो डिसकांदिया सर ने एक काम को पहले खरीदे लो लेकिन हमने ना बच्चे वह किया नहीं कोर्स का प्राइज एक्च्छल में धाई तिन रखा है लेकिन हमने एक जिन्यून प्राइज रखा कि वह रखें जो बच्चे सक्षम है देने के लिए और उतना ही रखा है बच्चे तो यह प्राइज जो है ना डिसकांटेड रेट के साथ ही मिल रहे है आपको मैं आपको यहां पर देखाऊं 5000 फिर कट करके बताऊं जनरली ऐसा होता है है कि जो प्रीमियम बैचेस होते हैं उनके अंदर काफी हाई प्राइज होती है बढ़ डिसकांटेड रेट में उनको काफी कम भी मिलता है यह जो है अल्यड़ी मैंने कम करके दिया हुआ है ठीक है बच्चे चलो कंपलसरी नहीं है सरीदम कंपलसरी है का लेना मैं करजा ले देंगे और वह किसी काम के लिए खरीदेंगे आप जब ऐसा होगा किया पहला समस्टर या पहला इनुटर जब देंगे कोली चेंडम में आपको यार मेरे तीर मां का रहे हैं दो मां का रहें मां पूरा वेकेशन में खराब कर दिया तब आपना दस-पंदर आज़ा को भी और वो ऑनलाइन करेंगे तब आफलें में जाएंगे कि अभी आट सो नो सो बहुत ज्यादा लग रहा हूं मैं समझ रहा हूं ठीक है ऐसा होता है कभी कभी ठीक है चलिए यहां दो जारा अब रिडॉक्स की बात करेंगे तो सर रिडॉक्स में रिडॉक्शन और ऑक्सिडिश में ऐसा हो सकता है कि एडिशन औफ ऑफ ऑक्सीजन अगर हुआ करेंदि ऑफ उक्सीजन हुआ तो था जिक्रांटेशन हुआ हुआ लॉस के लिए और घ्यू और चाहलें जाशलिंग एगरो गया या औक्षीनिशन नंबर अगर इंजी जो गया औक्सीशन में आधे। यह ब इस लिए आप इसको नहीं लेंगे लेकिन जब डिमांड आएगे तब यह फ्राइज पर भी लेंगे वह सचाही है तो मैं इसा कुछ मत करो मैं आपकोत्व आपको समझाने विए बतार रहा हूं पैसा का पैसा सतne mash है अरहा है के बाद लाइव में फिस नहीं देने प्लिज रिपला प्रांजली नहीं लाइव में बाद में पैसा नहीं पे करना लाइव आपको एक्समिल जाका डारेक्ट addition of oxygen yes sir loss of electron yes sir oxidation number increases yes sir other as a hoga to humbling oxidation what I am about oxidation oxidation is defined as where the addition of oxygen happen or the element loses electron or the oxidation number of element increases is a bullying your oxidation समझ में आया आपसर reduction क्या होता इसका उल्टा कर दे बच्चे इसका उल्टा कर दे सर रिडॉक्षन में क्या होगा ताम बोलेंगे addition of hydrogen addition of hydrogen addition of hydrogen addition of hydrogen gain of electron gain of electron या फिर ऐसा हो जाए कि oxidation नमबर आपका कम हो गया oxidation number decreases oxidation number decreases बहुत सारे बच्चे confused sir यह oxidation number क्या होता है जो आप बार बार बता रहे हो समझ में नहीं आ रहे हैं yes कि आधास बोलेंगे सब्सक्राइब करते एक दिन के लिए जब मैंने कम किया था ना तब बच्चे तो आराम कर रहा था ठीक है जिनको लेना तो उन्होंने ले लिया फटाफट चलो यह सिस्टम में होता है बच्चे हमारे हात में होता है अको पैर इस सब्सक्राइब करके उसमें कूपन कोट अब लगा सकते एक सिस्टम पर ठीक है तो वह सिस्टम्में अल्लड़ी कि nou हौ अब कै explain a New 돼요 all the reaction तो redox reaction कि स्को बोलेंगे या रिडॉप स्का मतलब क्या हुता रिशन मतली दॉप याक्ष लिखो what do you mean by रडॉप्स अंच्ट्डी श्मागे ये जिए से रदशन समझा गाए है यह सर अब अब बात करेंगे रडॉक सिसको बोलते देखर रोच के लिए का कंदिशन है मारा सिम्पल पंडिशन है दर रियक्शन इन विच याप लिग्दर रडॉक्स रेक्शन इतापन फिल ओंगे वोट इज रडॉक्स रेक्शन ठीक है एक मेल कभी सिर्फ रडॉक्स लिखा तो लाजीब भी लागेगा चलो अब ठीक है क्या बोलिंगा अंसर में दर रियक्शन in which both oxidation and reduction and then I upper both oxidation and reduction more than the sun about the answers or know the reaction in which both oxidation and reduction occurs simultaneously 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 Beno Sonia मतलब कैसा reaction this made oxidation or reduction donationop saat saath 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 लुजा हमारा है साइमन दिन सलीड रेक्षिन इन लिश्य बोट ऑउसिदेशन अरशन अकटा साम नसलीज इस अ कॉर्ड रेडॉक्स रिएक्शिन इस कॉल रे डॉक्स रिएक्षिन जो बात समयं आ रोगये एक्दम बनीया से दिमाग की नसों में से टहो रहे है के लाकर सीध शेतो जा रहा है यह से आन्शु क्या बोल रिशार अप्ट टोल को नहीं पढ़ाएं गए क्यों ने बढ़ाएं गए यार हमारा आरम बैच्ट में से रहेगा क्यों नी पढ़ाएंगे और के सब्सक्राइब एक कि यह एस यह एचे सहांतों नarbeiten यह बस तुम हो जाएगा आँगा कि प infection देदेता हुआ इस सब्सक्राइब गण्पारम्स आफ रुप्रस्ट लीगा उसकर सब्सक्राइब उसक् coalition कि गफ इस वांस्ट विक ऑफ जनुरी में प्राइज आपके बढ़ आएगी में वापस बता रहा हूं बात में बोलना नहीं सर्मे बताया नहीं था एक चलो रेडॉक्स रिएक्षिन दन ये सर्द रेक्षिन इन वीच बोथ ऑक्षिदेशन इन रिखिन अपर से सामें डिसने इस कॉल र पॉर्षन हो जाए आप अटेंड कर लो उतनी बड़ी बात है कितना बच्चा आया इस गनेश कितने बच्चे है जब च्चे इस समय कितने बच्चे है चैट में और कितने बच्चे दिख रहे हैं आपको ओडियंस के रूप में सही से सौ भी नहीं देख रहे है कि 11 में सब्सक्राइब हो गए मुक्के सब्सक्राइब हो गया कुछ लिम्टेड लोगे जो जी जान लगा देते लिए लिए लेकिने लिए खुद बच्चे चाते कि हमको छोड़ दो हम तैसे तरी पार लोग है हमको इजजत मत दो भाई और यहीं रीजन है कि आप अपनी वैली ख हातों में होती है गनेश तो अगर आप चाहते हैं कि सर धमा का हमारे लिए भी कुछ करो अच्छा सा अभी कल एक बहुत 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 होने वाला क्लास्ट के लिए जिसका सर्प्राइज नोट आपको बैक टूबैक कमूलिटी पुस्ट में मिल रहा होगा नहीं है कि नहीं सर्प्राइज नोट में मिल रहेगी नहीं मिल रहा है चलेगा येस तो वो जो सर्प्राइज का जो इनफॉर्मेशन है ना बही कल आके देखना मज़ा आएगा कल क्या होने वाला है सर फिर आपको पता चलेगा चलो ऑक्सिदेशन मतलब यहाँ पे कर्फियोन है कि सर यह ऑक Oxidation number क्या है बहुत तकलिए Oxidation number हम किसको बोलेंगे कौन है Oxidation number में अब जो बोल रहा हूँ अगेर बहुत ध्यान से सुनना कि मैं कुछ तरीका बता रहा हूँ Oxidation number सबका नहीं बताऊंगा कुछ लोगों का बताऊंगा सिर्फ काम की चीज़ बताऊंगा भी अभी फिलाल सिर्फ काम की चीज़ या दखना नोट कर लो इसको यह मैं रूल में सिखाऊंगा आगे बट अभी फिलाल इसके जरूद हमको नहीं है अगर कोई अकेले रहेगा एलिमेंट अगर कोई एटम एलिमेंट के रूप में है अगर कोई एटम के सुरूप में एलिमेंटल फॉर्म में है एक्जामपल के लिए एच टू ले लो लो सी अल्टू ले लो सोडियम ले लो कैल्शियम ले लो ओत्री लो इन सबका ऑक्सिद्रिशन नमर जीरो होगा पहला के समझ में आया पहला के समझ में आया बस दो चीज़ समझ नहीं है अगर कोई बंद एलिमेंटल फॉर्म में जैसे एच टू सील टू एनने कैल्शियम औक्सिजन या ओजोन कुछ भी ऐसा ले लो ठीक है सर में शौर बैच लेरो नहीं भाई शौर बैच मतले ना शौर प्लस बैच लेना अगर आप क्लास एलिमेंट में हो शौर बैच लोगे फॉस जाओगे आपको कोई अटॉमिक आयन ले आपने का ले लिया अटॉमिक आयन ले लिया तो उसका औशिडिशन नंबर जो होगा उसका जो ऑक्सेडिशन नंबर होगा वो चार्ज के बराबर रहेगा यह कैसा एक अटॉमिक आयन होना चीए यह मोनो एक आटॉमिक होना चीए कैसा होना चीए मोनो मतलब एक एक आटम जैसे एक्जांपल दे दो मैंने बोला सोडियम 1 फ्लस इसका ऑक्सेडिशन प्लस ब्लस मैंने बोला केल्शियम 1 प्लस है सबसका प्लस टू मैंने बोला बच्छिय नोत करके समझव इसको यह एक नोट मालो का आपको एक नोट लिखा के दिया सरने इसको नूट के रूप मिले लो यह अपने दिमाग में सेट कर लो पहले यहां तक समझ माया आक्सीडेशन नंबर क्या सब बताओंगा बच्छी प्रांजे थोला सा रूप जाब बस ऑक्सीडेशन नंबर क्या भी समझ में आएगा वापस से रिपीट कर रहा हूं ऑक्सी ऐसा हो सकता है या तो ऐसा हो सकता है अभीिस लगजो आपने जो ऑचीरेशन कर राओं में उसके अंधर और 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 बढ़तीं नमिर्गया में आ अब हरदीरि निशल का मतलव होता है the amount of charge the amount of charge present on the atom बस इसी को बोलते हैं और से देशन नमबर जैसे एक्जामपल के लिए अगर मैंने बोला ह2 तो इसके बर कोई चार्ज निये इसले इसका उक्सेडिश्यन नमबर 0 हो गया मैंने बोला सीए 2 प्लस इसके ऊपर 2 प्लस अब समझ मैं है आप जो से लिए को बोलते हैं उसी को बोलते हैं उसी को बोलते हैς र Mostly Homber आप ऑसे डियाए ठोघूता है समय के साथ बदलते रहता है कि वो किसके सात्थ अगर मैं आपका अपर अलग हो गाप लेकिन अगर मैने ऐसा ले लिया अगर मैंने ऐसा ले लिया कि अलग होगा कि वह अलग तरह का बिहवर दिखा रहा है तो ऑक्सिडिशन नंबर क्या होता है जो उसके सर पर तो चार जोता है उसको ऑक्सी दिशन नबर बोलते हैं बटो डिपन करता है किसके साथ वो अटेच है अके लिया तो कोई बात नहीं लेकिन अगर किसी के साथ है तो भी अम निकलते और तरीका सिखांगा कैसे निकलते हैं बट फिलाल आपको समझ में आ गया तो अगर मैं आपसे बोलो कि ऑक्सिदेशन यह पहला डेफिनिशन और पर कौन दिखाएगा तो मैं एक्जामपल ले रहा हूं आपके लिए यहां पर एक्जामपल ले रहा हूं क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि सोडियम जो है जब इलेक्ट्रोन लूज करेगा तब सोडियम प्लस बन जागा तो उसने इलेक्ट्रोन लूज किया अब मैं आपसे जानना चाहता हूं कि सोडियम को ऑक्सिदेशन कितना है तो रूल के हिसाब से यह जीरो है यहां पर सोडियम को ऑक्सिदेशन कितना है सर यह प्लस वन है तो आप मुझे बताओ कि जीरो से प्लस वन अगर जब यह बंता है तो ओक्सीडेशनhat कम हुआ कि ज़्यादा हुआ गुअ उक्सीडेशनत ow ard सो गां ज्रों यी नदिक सब्सक्राइब कर दिए अरे जून में दे आए रहे तु आराम कर टॉपर बैचाए ना तीटे चनुल कर बोलो सर ऑक्सिडेशन नंबर इंक्रीज हुआ इंक्रीज हुआ ऑक्सिडेशन नंबर बढ़ गया बहुत बढ़िया यहां पर लाइन जरा पर बच्चे क्या लिखा है जब ऑक्सिडेशन नंबर इंक्रीज होगा तब हम क्या बोलेंगे तब उसका ऑक्सिडेशन हुआ मतलब इसको हम क्या बोलेंगे कि सोडियम का ऑक्सिड हमाद अभी दुसारा देख बच्झे दुसला देख जरह यह कलोरीन लिया मैंने क्लोरीन का उक्सिरेशन जीरो है इस भाइस आपने इलेक्ट्रोन ले लिया और लेकर से यल माइनस वन बना दिया इसका उक्सिरेशन नमबर माइनस वन आ गया अब बता बच्चे जीरो से माइनस वन कम हुआ कि ज्यादा हुआ कम हुआ कि ज्यादा हुआ फटाफट बताओ कम हुआ कि ज बोलो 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 कम हुआ की ज्यादा हुआ कम हुआ की ज्यादा वा जल्दी बूलने मेरे भाई ऑक सिरिश्ट नम्र कम एक ज्यादा है फटाफ़र बोलकम वा सब्सक्राइब अंग पर लिखाए और अजिन नम्र डिक्रीजाज का इसका रिडॉक्शन ओंगाई यह बात समझ माई यह बात समझ माई और सबको कोई दिक्रत एक्जांपल में एक्जांपल दिखाना रिडॉक्स क्या होता है रिडॉक्स एक ऐसा बंदा है जहां पर ऑक्सिदेशन और रिडॉक्शन दोनों साथ साथ हो रहें सर कैसे होगा सार इसका एक्जांपल दिखाओ तो अपने दिमाग में सेट करो यह से कि मैंने बोला एम जी और जीनक टू प्लस इन दोनों को रिट कर प्लस बन जाएगा ओर दिक यह सब online चाहितर को मिलाएंगे तो यहां पर बन जाएगा एंजी टू प्लस बन जाएगा और ज्ञेंक नॉर्मल बन जाएगा यह ऐसा रियक्शन वाशन में में एम एंजी का ऑक्टिशन कितना ही जीरो बाद में जी कितना हो गया सर प्लस टू हो गया जैदन कितना है प्लसस्टो था बा pista बात में कितना हो गया 30 तो अगर मैं आपको बोलू है यहां पर अगर मैंथ को बोलू के चलों एक काम करो एक काम करतें इसको मैच करो जरू हरा मैंच इनकरतें 0 से प्लस2 क्या दिख रहा है यह सरूर यह बढ़ गया То Oxidation दिख रहे और दूसरा देखते हैं गया हुआ है दूसरा कर्या क्या हो रहा है जीक सब्छी से गया अरे सर यह तो कम हो गया मतलब यह रिडॉक्षिं दिखा रहा है बोल की जो सबको verdi गजाम्पल समझ में बढ़ियां से एक्जाम्पल बहुत अच्छे से समझ माया कोई दिक्कत किसी को भी कहीं पर भी यह बढो अरे कर्ला का भच्छे लविज लाइफ का ज़न अब चाहिए आई ता सांग माला यह कर लोगा तिकले यह संगा भाला मैं आप numbein numbeer मंझे का और चार्ज प्रजिंट अन दी एंटम तेज लोका वर काई चार जाए न त्यात चारज अमिल अपाई कर संदा और सिन नमबर मंता तर्ला ऍव कड़ा आए येस आगेड़ी तर आप अब कुछिन अने वाला है अब कुछिटन अने वाला है आव आने वाला है बहुत इंटरेस्टिंग कंसेक्ट बहुत जादा इंटरश्टिंग औक तो ज आप विश्व कोई टेस्थ सेरीज मिलेगी आपको उसका सब्सक्राइगा और जो और जो प्राइज रहेगी वह हम बाद में बताएंगे और जो टेस्ट रहीगा वह हम बाद में रिलीज करेंगे एक पार्टी को दूसरे पार्टी से मिला देते बोलते हैं मैं घर बेचने वाला एजेंट हूं मतलब तुमंको घर बेचना आए तो मैं घर खर दिने वाला एजेंट हूं तुम्हारा काम आसान कर देते हैं मैंने बोले है ऑ कि अजय सम्झा ये ये सम्झा क्या पहले हो बतां है ये सम्झा क्या ये ये सम्झा वै आक्ष है यह सम्जा और आगऌग एजिन जुए और रहिए वह लोग वहते हैं जो ऑक सेटेशन сосटों करवाने मीदे इकले घी हैं जरो मैं सम्हिंजाता हूं एलेटरॉन लेता है फ्लोरीन माइनस बन जाता है यह जो है ऑक्सीडेशन दिखा रहा है ध्यान सुना ज़रा यह जो है ऑक सिरेशन दिकार को फिर शेशन नुम्र बढ़ा है यह जो है रिडक्षिन दिखार है पीछे मैंने करा था कोई बड़ी बात नहीं अब अपना लूज करके सोडियम प्लस बना रहा है और इसका ऑक्सिडेशन हो रहा है कि क्या हो रहा है ऑक्सिडेशन हो रहा है अगर मैं आप से बोलू कि सोडियम ने इलेक्ट्रोन लूज किया अगर मैं आपको बोलो कि सोडियम ने क्या क्या बच्छे electron lose किया sodium ने क्या-क्या इलेक्ट्रोन लूस किआ और chlorine इलेक्ट्रोन लिया ही नहीं अरे ये electron जो लेना चेक्लोरीन लिया इन तो क्या sodium plus बन जाएगा क्या sodium plus बन जाएगा बोलो ते टीवी का वोई स्कम करें भाई हमारी टीवी नहीं है मेरे अंग्छे हमारी टीवी नहीं है रिंदे गुअ हमारा खुद का है नहीं जहां पर मैं TV की वालिम का कम कर दू इरिये पर कोई चला रहा होगा बाप्या कर सकते हैं क्या ही कर सकते हैं ऐसा समझ लो ठोगे बट आवाज के सामने में उम्मीद करों कि टीवी की आवाज कुछ भी नहीं होगी येस बोलो अगर सोडियम ने अपना इलेट्रॉन लूज किया अगर सोडियम ने अपना इलेट्रॉन लूज किया तो वो ऑक्सिरेशन बना रहा है लेकिन अगर क्लोरीन ने उसका इलेट्रॉन ल आदा कारा सिका गया आपको बोलह गया सोडियम है लिटरोन लूज और टो लूजन करता है जब तक वह कोई और ले नहीं लेता है तब तक सामने वाला प्लस नहीं बनता है समयா? इसব के लिए क्लोरीन का यहां पर बहुत बड़ा रोल है अगर क्लोरीन लेगा तो इसका खुद का रिडक्शन होगा लेकिन क्लोरीन के एलेट्रोन लेने से सोडियम का उक्सिदिशन हो जाएगा एगरी कर रें कि नहीं कर रें सब्सक्राइबूंज में तब प्लस नहीं बनता है जब यह क्लोरीन इलेक्ट्रोन ले ले लेता है तब यह बनता क्लोरीन करता क्या है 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 सर्प पता कैसे चलेगा यह प्लस बन गया और यह बाते लेक्टन बहार निकलेगा वह प्लस बनेगा प्लस बनेगा हमको पता नहीं करना है आपको बता हुआ कैसे पता चलेगा है ठीक है है यह यह जो चलो देख बच्चे हमको पता किसे लिट्र लूज किया अरे मेरे भाई अगर सामने वाले लेट्रों लूज करता है ना तो 99.99% वह लेट्रों कोई लेता ही है वो तब तक लूज ने करना जब तक कोई आएगा नहीं अब समझ रहे हैं जिसे इक्जामपल के लिए एक्जामपल के लिए मैं बता रहा हूं अब आपको कोई चीज पहले से पता है कि ऐसा होने वाला तभी आप उसकी साथ काम करेंगे यहां पर वही हो रहा है कि सोडियम को पता कि क्लोरिन आज चुका एलेट्रों लेने के लिए तब सोडियम इलिट्र घर वह गा यह गारंटीर है तब हुए अलूज करेगा आया समझ में इस दिक्क्त है आधर्स बेसिक से लोँ भाई इस से बैसिक एन इसकोई फर से शिक्क भी देत पहला सोडिय में एक बोलो क्लोरीन ले लिया माइनस बन गया जब क्लोरीन ने इल्ट्रोन लिया थे तब यह भाई सापको ऑक्सिडिशन हुआ तो तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि क्लोरीन वह बंदा है क्लोरीन वो बंदा है जो एक्चुल में इलेक्ट्रॉन गेन करके सोडियम को ऑक्सिदेशन करवा रहा है समझ में आया समझ में आया बच्चे मतलब ऑक्षिन एजेंट के बारे में बुलना होगा तो हम क्या बोलेंगे दर रियेजेंट विच गेंज इलेक्ट्रॉन एक ऐसे रियेजन जो क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं विच गेंज इलेक्ट्रॉन एंड एंड इटसेल्फ उनका खुद का क्या होता है जरा बोलो yeah and it's self undergoes on reduction are good count क całe the reduction of time is called is called oxidizing agent is called oxidizing agent क्या यह बात समझ माई क्या यह बात समझ माई Ś एक्जांपल आपके सामने नीचे लिखनेगा फ्रॉम दी अबव एक्जामपल बोलो क्लोरीम इज ऑक्षीडाइजिंग एजएंट क्लोरीम इज ऑक्षीडाइजिंग एजिंग ऑलेंगे तुम दिमाग में छपा एक दम येज बोलो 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 अब मज़ा आया अब मजा आया है बसाया चहरे पड़न चमग आनी चेहिए चलेगा !! कि यह आनसर भी तुम फोडेगे क्योंकि तुम को समझ में आ गया है कि इसको रिड़क्टेंड बोलते हैं क्या बोलते हैं रिड़क्टेंड दिमाग चला बच्छे पहले अगर मैं बोलू कि मेरे पास इस तरह से रिक्षन है सोडियम एलेक्टरोन लूज करता है और अपना ऑक्सिडिशन बना देता है है तो चलोरीन एलेक्ट्रोन ले कर माइनस बन जाता है और अपना रिडॉक्षन बना देता है अब रिडूश को बोलेंगे जो रिडूश करने में मदद करें जो रिडूच्चन में मदद करें यत मुके सरह के एब पे बची एक नंबर है वहाँ पराप पर पूच्छ सकते कि सार लेक्षर कब लेंगे या सरका अगर सर ने टीचर रखें तो साथ दो टीचर लेक्षर ले रहेंगे डेली बेसिस पे ठीक है ताप वहाँ पर कॉंटेंट कर सकते में रिखल से ज्यादा क्लार्टी में जाएगी चलेगा चलो अब देख बच्चे यहां पर यहां बजर देख सर खुन कर और आएगा मजा अब क्या चलेगा अगर सोडियम इलेट्रोन लूज ही नहीं करेगा तो क्या यह क्लोरिन को इलेट्रोन हवे में मिलेगा नहीं मिलने वाला है मतलब इसका reduction तभी हो सकता है जब sodium electron lose करेगा तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि sodium का electron का lose करना कहीं ने क्लोरिन के reduction में क्लोरिन का reduction होने के लिए जिम्मेदार है responsible है चलेगा कोई दिक्कत कोई doubt किसी को भी कहीं पर भी क्या ये बात समझ में आई मैं उमीद करो है ये दिमाग के नसो में मैं बैठाओ आगए यहस नसा मैं आगे बैडिया और रिच्वी इंक किसको बोलेंगे दरी एजिंट विच लूज़ इलेक्ट्रोंस विच लूज़ इलेक्ट्रोंस एंड इटसेल्फ and itself undergoes on oxidation और खुद का oxygen करते हैं and itself undergoes on oxidation is called reducing agent is called reducing agent समझ में आया example क्या होगा sir ये example है इसको ऐसे ही लिखना लेकिन इसके उपर एक स्टेट्मेंट आया इसके निचे फ्रॉम दी अबाव एक्जामपल sodium is reducing agent sodium जो है reducing agent भूला मजा आया मजा आया क्या पहले हो बताओ मजा आया wisdom कोई दिक्कत कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी नेक्ष्ट आपके लिए कोश्चन लेरो में displacement reaction क्या होता है कि डिस्प्लेश्मेंट रियक्ष्टन क्या होता है बोलो displacement क्या होता है कभी सुना है एक तागतवर इंसान आके कमजोर को हटा देता अपनी जगह से चल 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 तू निकल तू निकल ये मेरी जगह है ये डॉन भाई का अड़ा ये क्या तो ऐसा क्यों होता है क्योंकि जो सामने वाला वो कमजोर है में हाई कि नहीं है एसा होता है कमजोर और सामने वाला अगर कमजोर है तो अब्यस सी बात है यार कि उसको भी टाक्तोर आके क्या करे का अजटा देगा बसAh's I reaction में भी Joe होता है कि अगर कोई बंदा है जोरी होटास यग है तो ही थाका तका तौर को ईहां वह हाई रिश्म ऑन भर इस बर दोसमीन रेक्शिन की द जब harब देश्यों सिंट में द्री होलो खर सकशंद मिलाउचरों गाहि ऑ फार मजद आखे Reactive, the reaction in which the highly reactive element displaces, displaces the low reactive element is called displacement reaction. उसे हम क्या बोलते हैं डिस प्लेस्मेंट रियक्शन बोलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं डिस प्लेस्मेंट रियक्शन बोलते हैं क्या ये बात एक्दम दिमाग की नसों में छप रही है बढ़िया तरीके से इक्दम कोई दिक्कत नियुक्त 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 बढ़िया एक्जामपल दिखाऊ मैं आपको एक्जामपल दिखाऊ एक्जामपल में जैसे कि मैंने लिया एफ एस फूर अब इसमें मिला दिया एंजी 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 अपर डॉन आदमी है भाई लोग एंजी आपर एंजी क्या होगा बोलो एंजी क्या करेंगा निकाल के फिक देगा बुलेगा हटा सावन के घटा मेरे को आने देदर तो यह इसके साथ ऐसा हो जाएगा दैट इसकॉल डिस्प्लेश्मेंट रियक्शन सर हमको ऐसे बता चलेगा कि एंजी है यह है वो है तो यहां पर मैं तरीका बाता रहा हूं तेंट में यह टॉपिक था आपको रिटिवीडियों सीरीज मैं जो बोल रहा है तो सुनो कहो ना कहो ना क्या मांगू अल्लाजी से क्या बोलेंगे ट्रिक समझ मारा है नहीं समझा न इस नोमन अंसारी फिर से देख बच्ची ऐसा होगा कि कोई तांगा दोर बंदा जो है ना किसी लो वाले को उठाके फेक देगा उसकी जगल ले लेगा इसी को बोलते हैं डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन सरम को कैसे पता चलेगा कौन जारा रियक्शन करेगा कहो ना क्या मा मांगो अला जी से यक तरीका है कि छोटा सब भुच्चा है वो प्रे कर रहा है और उसके सामने अलगा रहे है तो काननल्रिक कि एकर आंहें वो के एंजी के ऊपर कही निदिख रहा है तो यह तरीका आपको पैचाने और कुछ और कुछ चलेगा कि ट्वेंट के सीटी का पॉर्शन करेंगे दो इलेमेंट के सीटी का पॉर्शन करेंगे तो इस बच्चे बस एक चेप्टर और कर लेना केमिकल एकली वीडियम जो सीटी में नहीं है लेकिन फिर भी अपने को करना है क्योंकि वह चैप्टर कहीं न कहीं आएनिक एकलिब्रियम का बेस है हालाक इतना फरक नहीं पढ़ता है आयने कि विरियम 12 में इतना ज्यादा डीप में मतलब बतलब बुलते हैं कि एक तरह से वहां पर भी स्टार्टिंग है बढ़ता थोड़ा बहुत जानना है कि सरी एक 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 किसको बोलते हैं वहां पर हम बताते हैं नो डाउट बट आप 11 स अगर वो खतम होते होते चार बजगे पांच बजगे तीन बजगे चार बजगे तो शायद में लेनी पाऊंगा ठीक है क्योंकि कल बहुत ज्यादा धमा का होने वाला है कल यूटुब के हिस्ट्री में कुछ नया होने होने जा रहा है ठीक है आपको लगए कि सर इसी चीज नहीं देसकता बच्चे शुबम मैं इसके गरेंटी नहीं देसकता फर्स्ट विक का गरेंटी की वो स्लॉट भर जाएगा तो दस थाइक बहुत ज्यादा लेड़ेगा मैं गरेंटी नहीं देसकता ठीक है मैं भी बता रहा हूं ठीक है आपको करने तो कर लीजिए चलो मिलत